Hello and welcome to the technical Sikh. इस चैप्टर से हम शुरुआत करेंगे नई सीरीज़ की, जो कि है C S S selectors. Chapter number 17 अपने आप में एक सीरीज़ बनेगा, जैसे कि चैप्टर नंबर 16 बना था। इस सीरीज़ के अंदर हम कवर करेंगे Grouping Selectors के Selectors को हम कैसे ग्रुप कर सकते हैं, Universal Selectors, ID selector और उसके बाद class selector. और जैसे ही हमारे ये 3-4 वीडियोस कंप्लीट हो जाएंगे, फिर हम pseudo क्लासेस और pseudo एलिमेंट कवर करेंगे। बहुत ही एक्साइटिंग होने वाली है वीडियोस, मिस मत करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट फोल्डर पर राइट क्लिक करेंगे और ओपन एज ब्रैकेट्स प्रोजेक्ट। जैसे ही हमारा ब्रैकेट्स ओपन हो जाएगा, हम क्विकली अपना लाइव प्रीव्यू ऑन कर लेंगे। सबसे पहला जो टॉपिक मैं आपको बताना चाहता हूँ वो है Grouping Selectors. ये कैसे काम आता है और हमारी ये क्या हेल्प कर सकता है वो मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए हमने यहाँ पर जितने भी हमारी राइट साइड पर हेडिंग्स हैं, मैं आपको अपने html के कोड के अंदर दिखाता हूँ। मैंने एक h1 लगाया, एक h2 और एक h3। अब राइट साइड पे आ जाते हैं, एक हमारी मेन हेडिंग है, एक h2 है हमारी हेडिंग नंबर 2 और तीन हमारी h3 हैं। तो जो यहाँ पे टास्क है हमारा वो ये है, हम चाहते हैं कि हमारी सारी हेडिंग्स रेड कलर की हो जाएं। तो अभी तक मैंने आपको आईडीज़ और क्लासेस और Grouping Selectors ऐसे टॉपिक्स के बारे में नहीं बताया। तो मैं आपको बताता हूँ कि बेसिकली हम पहले कैसे करते थे। हम पहले करते थे कि हम अपने एक एक selector के ऊपर अलग-अलग कलर लगाते थे। तो मैं क्विकली आपको करके दिखाता हूँ। देखिए हमने h2 के ऊपर कलर लगा दिया है और फिर उसके बाद हम कलर लगा दे h3 के ऊपर, फिर कलर लगाते अपने h1 के ऊपर। तो पहले हम इस तरह हर एक selector के ऊपर अपनी इंडिविजुअल प्रॉपर्टी अप्लाई करते थे। एक्चुअली ये काम करने का तरीका जो है ये गलत है, ये इतना इफेक्टिव तरीका नहीं है। इसका कोई शॉर्टकट होना चाहिए कि हम सारी की सारी हेडिंग्स को एक ही बार में कलर चेंज कर सकें या फिर कोई भी एक अपनी प्रॉपर्टी अप्लाई कर सकें। तो उसका जो तरीका है वो है Grouping Selectors. हम एक ही बार में लगातार सारी हेडिंग्स के ऊपर अपना कलर अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए हम अपनी ये वाले पुराने कोड को डिलीट करते हैं और मैं आपको बताता हूँ कैसे Grouping काम करता है। अभी हमारे पास यहाँ पे तीन तरह की हेडिंग्स हैं, h1, h2 और h3, और हमने तीनों के ऊपर एक ही कलर अप्लाई करना है। तो हम कॉमर्स के साथ अपने जो Selectors हैं वो सारे टाइप कर सकते हैं। यहाँ पर हमने तीनों के तीनों headings as a selector select कर लिया है, मतलब हमने Selectors को ग्रुप कर दिया है। इसको बोलते हैं Grouping Selectors. और यहाँ पर हम लगाते हैं अपना कलर और आप देख सकते हैं राइट साइड पे हमारी सारी हेडिंग्स पर तीनों की तीनों हेडिंग्स की जितनी भी कैटेगरीज हैं उनके ऊपर हमारी प्रॉपर्टी, कलर प्रॉपर्टी जो है वो अप्लाई हो गई है। कोड आप देख सकते हैं कितना छोटा हो गया है। पहले हमें हर एक selector के ऊपर अपनी प्रॉपर्टी अप्लाई करनी पड़ती थी, अब हमने सारे Selectors को इकट्ठा कर दिया, हमारा कोड भी छोटा हो गया, मैनेजेबल हो गया, इजी टू रीड और क्विकली आप एडिट भी कर सकते हैं। आपको अगर मान लीजिए कलर पसंद नहीं आया, पुराने तरीके से अगर हम करते तो आपको हर एक selector कोड के अंदर जाके आपको कलर चेंज करना पड़ता, जबकि ये एक सिंगल शॉर्टकट वे में हो गया है। तो चलिए एक और मैं आपको CSS selector सिखाता हूँ, वो है Universal selector. उसको सिखाने से पहले हम अपने पैराग्राफ का जो है कलर एक बार सेट कर लेते हैं। हम अपने पैराग्राफ का जो कलर है वो कर लेते हैं, मान लीजिए ग्रीन। तो चलिए मैं आपको Universal selector बताता हूँ। Universal selector वो होता है जो एक ही बार में पूरे HTML के अंदर जितनी बार भी वो चीज़ें होंगी वो सारी की सारी चेंज हो जाएंगी। तो चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ कैसे। जो Universal selector है वो हम स्टार बनाते हैं और इसका मतलब होता है HTML का जितना भी यूनिवर्स है उसके अंदर सब जगह ये वाली प्रॉपर्टी अप्लाई हो जाए। जो भी इस स्टार के बाद जो हमारी declarations के अंदर आएगा वो प्रॉपर्टी पूरे के पूरे HTML के कोड के ऊपर अप्लाई हो जाए सारी CSS पे। तो हम यहाँ पर जो है टेक्स्ट के साइज को चेंज कर लेते हैं। फॉन्ट साइज प्रॉपर्टी लगाते हैं हम अपनी 23 पिक्सल्स। तो आप राइट साइड पे देख सकते हैं 23 पिक्सल मैंने Universal selector के ऊपर लगाई है, जो हमारा स्टार है, मतलब यूनिवर्स HTML के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं सारी की सारी 23 पिक्सल्स हो जानी चाहिए। declarations के अंदर मैंने ये बोला है Universal selector के थ्रू। तो आप राइट साइड पे देख सकते हैं जो हमारी हेडिंग्स हैं और जो हमारा पैराग्राफ है सब के सबका फॉन्ट साइज एक ही हो गया है। अब राइट साइड पे देखिए जो हमारी h1 हेडिंग है जो सबसे बड़ी होती है उसका साइज भी 23 है, पैराग्राफ का साइज भी 23 है और नॉर्मल जो h2 और h3 है उनका साइज भी 23 हो गया है। Universal selector काफ़ी हेल्पफुल और काफ़ी ज़्यादा यूजफुल प्रॉपर्टी है, क्योंकि इससे आप जो अपनी वेबसाइट बनाते हैं उसके अंदर अपने जो फॉन्ट हैं, फॉन्ट फैमिलीज, फॉन्ट साइज या फिर बहुत सारी ऐसी बैकग्राउंड रिलेटेड चीज़ें होती हैं जो आप पहले से डिफाइन कर देते हो, जो आप पूरे के पूरे वेब पेज में चेंज कभी नहीं करोगे, तो वहाँ पर ये Universal selector बहुत काम आता है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखें, एक ही बार में पूरे HTML के ऊपर कुछ अप्लाई करना हो तो आप Universal selector यूज़ कर सकते हैं। और जो हमने पहले करा, अगर आपको बहुत सारे एलिमेंट्स के ऊपर अपनी जो प्रॉपर्टी है वो लगानी है तो आप selectors को ग्रुप कर सकते हैं, जैसे कि हमने ये ऊपर वाले एग्जाम्पल में देखा जहाँ पर हमने तीनों हेडिंग्स को ग्रुप करके एक कलर लगाया। तो चलिए इसको थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बनाते हैं। हम यहाँ पे जो हेडिंग 2 और 3 है इसको कट कर लेते हैं और ये अपना हेडिंग वाला कोड डिलीट कर देते हैं। और जो ऊपर हमारा h1 है जिसके ऊपर हमारा text align, background colour, padding, border सब कुछ लगा हुआ है, वहाँ पे इसे पेस्ट कर देते हैं, क्योंकि ये हमारा राइट साइड पे आप देख सकते हैं tutorial ऑन selectors जो मैंने लिखा हुआ है, ये सेंटर में है, इसके पीछे बैकग्राउंड कलर है और इसके बॉर्डर्स हैं। तो मान लीजिए ये h1 के आगे मैं h2 और h3 भी डाल देता हूँ तो क्या होगा देखते हैं। ऑसम। तो आप देख सकते हैं हमारे राइट साइड पर हमारी जितनी भी हेडिंग्स हैं उन सबके ऊपर एक ही कोड जो हमारा था declarations ब्लॉक के अंदर जितनी भी प्रॉपर्टीज थी वो सारी की सारी अप्लाई हो गई हैं। ये कितना इजी प्रोसेस है।
आपका कोड भी मेंटेन रहता है और आपको ज़रा सा भी स्ट्रगल नहीं करना पड़ता हर बार कोड को चेंज करने के लिए, अगर आपने कुछ डॉक्यूमेंट में चेंज करना है तो। इस तरीके से आप अपने वेब पेज के अंदर एक ही बार में एक सिंगल एडिट से सारी की सारी हेडिंग चेंज कर सकते हैं, या फिर आप सारे पैराग्राफ्स, सारे डिफरेंट सेक्शंस चेंज कर सकते हैं। ऐसे आप selectors को ग्रुप कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम आईडीज़ कवर करेंगे, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है। आईडीज़ और क्लासेस, उसके बाद हम क्लासेस कवर करेंगे। ये दोनों के दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, बेस बनाता है आपके पूरे CSS के आगे करियर का। तो इन चैप्टर्स को आप ध्यान से देखें, बार-बार देखें, प्रैक्टिस करें, फिर लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. See ya.